नमज़कर दोस्तों क्या हाल चाह रहे हैं रेड्मी ने अपनी 13 सीरीज इंडिया के अंदर लाँच कर दिये मेरे बाई एंड हर एक चीज बाहर आ चुके है बट रेड्मी नौड 13 प्रो इस स्मार्टफोन का काफी जादा लोगों को जो इंतजार रहता है इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं रेड्मी नौड 13 प्रो 5G की क्या ये स्मार्टफोन प्राइस को जस्टिफाइग करता है जो स्पेक्स हैं उसके अकॉर्डिंग क्या हमें ये स्मार्टफोन लेने चाहिए 200 मेगाफिक्सल का O.S के साथ कैमरा ट्रिपल कैमरा सैटप 8 मेगाफिक्सल का इल्टरा वाइ 2 मेगाफिक्सल का मैक्रो सेंसर 16 मेगाफिक्सल के सेलफिश यूटर कैमरा चिपसेट के अगर बात करें तो कॉलकॉम स्नैब डागन 7S जैन 24 नैनो मेटर इस चिपसेट के कोई खास अगर बात करें तो इतनी ज़्यादा प्रफोर्मेंस है भी नहीं हाई भी नहीं और लो भी नहीं एक मेडियम वाला है अगर प्राइस रेंज के अंदर बागर प्राइसिंग के बात करें 6.7 इंचिस की 120 GHz रेफ्रेश्ट के साथ AMOLED डिस्प्रेइ देखने को मलती है हाँ ये बात कहने पड़ेगी कि इस स्मार्टफोन के अंतर जो बैजल सें साइट्स में हमें बहुत ही ज़ादा कम देखने को मलती है लुक अंड डिजाइन आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है काफिजदा प्रेमियम है काफिज़ादा अच्छा डिजाइन Redmi Note 13 सीरिस का है सभी स्मार्टफोन का डिजाइन काफि अच्छा है बट अकेलिए डिजाइन से नहीं स्पेक्स और प्राइस भी मेरे बाई मैटर करते है Android 13 के साथ देखने को मिलागा and MIUI 14 लेटस्ट अफडेट के साथ ये स्मार्टफोन आपको देखने को जो ये आपको मैंने स्पेक्स बताए Redmi Note 13 Pro के ये स्पेक्स आपने हर एक स्मार्टफोन यानि नॉर्मली आपने सुन ही रखे होंगे बस एक चिप सेट को छोड़ के बाकी ये सभी गसे पिटे पुराने स्पेक्स ही आपको देखने को अब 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 इस वेरिंट 8GB RAM PLUS 128GB STORIES आपको देखने को मिलेगा 26,000 रुपे के अंदर अब ये प्राइजिंग इन स्पेक्स को जेस्टिफाइड नहीं करता है ये ओवर प्राइज स्मार्टफ़न आपको देखने को मिलेगा रेडिमी नोड 13 प्रो अब मतलब क्या ही बात करें भी 26,000 रुपे के अंदर होता तो ये मार्केट को फिर से किल कर देता बात करें तो यहां पर आपको जो रैम इंड स्टोरेज है ये वह यह दो हजार चो भी चिल रहा है और ये 23 के स्पेक्स हमें प्रवाइड करें LPDDR 4X UFS 2.2 देखने को मिले है जो की नोर्मली आठ दस हजार के स्मार्टफ़न के अंदर हमें यहां पर कम से कम आपको LPDDR 5X UFS 3.1 की स्टोरेज आपको देनी चाहिए थी ताकि इस स्मार्टफ़न की प्रफॉर्मंस है वो और जादा इन्हेंस हो जाती है इस स्मार्टफ़न के अंदर आपको जो चिपसेट देखने को मिलता है वो अठाटा से पीस जार परे की प्राईजींग वाले चिपसेट देखने को मिलता है ना कि एक 25, 30, 26,000 वाले chipset है इस smartphone की pricing है जो 26 यानि 26,000 है तो ये chipset इस pricing को भी justify नहीं करता है जो major problem है वो इस smartphone की है आपको यहाँ भी dual SIM का support देखने को मलता है कोई भी आपको memory card का support नहीं देखने को मलता अब dual SIM कुछ लोग नहीं use करते कुछ लोग करते मैं नहीं करता मुझे एक memory card और एक SIM का support चाहिए चाहिए अब जो मेरे जैसे लोग हैं वो इस smartphone को नहीं purchase करेंगे तो ये सबसे बड़ी एक hybrid SIM slot दे दे थे जिसके अंदर जिसने एक memory card यूज करना है वो memory card कर ले जिसने SIM करना है वो SIM करना है वो SIM करना है बट इस smartphone के अंदर आपको दोनों ही आपको SIM यूज करने पड़ेंगे next and सबसे ज़्यादा जो मुझे बिकार लगा वो था इस smartphone का android update yes guys यहां पे update नहीं actually यह 13 के साथ आता था android 13 and company नहीं का है कि अब हम जल्द ही इसके अंदर 14 भी दे देंगे and MIUI यहां पे 14 आपको देखने को मलता जबकि इसके अंदर Hyper OS हमें देखने को मिलने चाहिए था जो कि MIUI ने यानि Redmi ने अभी जो अनौन्स किया है but company का है कि update के साथ हम इसको दे देंगे but आपने पहले देना चाहिए था इस smartphone के अंदर आपको तीन android update देखने को मिलेंगे यानि एक तो सबसे पुराना वाला है यानि 14 तो हमें smartphone के अंदर आना चाहिए था but इन्होंने दिया है 13 तो ये एक साल वहां से पीछे चले गए and ये मुझे सबसे ज़ादा बेकार बात लगी because अगर इसके अंदर 14 आता तो तीन साल के और अप्रेट यानि ये 17 तक चला जाता and वो काफे ज़ादा कमाल के बात होती but ये 2024 के अंदर भी आ रहा है 13 के साथ and majorly सभी के सभी smartphone हैं जो इस टाइम के उपर 14 के साथ आता है but Redmi Note 13 Series completely आपको Android 13 के उपर देखनी को मिल रही है and Redmi Note 13 Pro ये काफे ज़्यादा बेकार smartphone लगा अगर आप ये smartphone ले ले तो रुक जाओ इसके जगह आपको मैं कुछ और smartphone बता देता हूँ आप उनकी तरफ देख सकते हो and pricing भी आपको कम देखने को मिलेगी specs भी आपको काफी ज़्यादा अच्छे देखने को मिलेगी Moto की तरफ से आने वाला Moto Edge 40 Neo IQ की तरफ से आने वाला IQ Neo 7 ये काफी ज़्यादा अच्छे smartphone है and अगर आप एक Redmi काई smartphone लेना चाते हो तो आप Poco की तरफ जा सकते हो जगह इन्वेस्ट करना जाते हो तो Redmi Note 13 Pro smartphone मत लेना बाकिया आपकी मरज़ी है